हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ सुनीता और आप देख रहे हैं DNP Sports दोसो आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं साल 2021 के खेलों में जीत के वो पांच ऐसे यादगार पल जिन्होंने सब का दिल जीता तो चलिए दोसो इस रिपोर्ट के माधिम से देखते हैं टॉप मैडल जीतना दूसो नीरच चोप्रा ने टोकी ओलमपिक में गोल्ड मैडल जीत कर इतिहाद रच दिया नीरच ने फाइनल में 87.58 मेटर दूर जहलिन को फैंक कर स्वर्णीम सफलता हासल की इसके साथ ही नीरच चोप्रा च्रेक एंफिल्ड इवेंट में भारत को स्वर्ण पदक चिताने वाले पहले अथलीट बन गए इस लम्हे को देखकर जहां लाखों करोडों हिंदुस्तानियों को गर्व महसूस हुआ वहीं खुशी के आसु भी नहीं रुके दूसरों खेलों में जीत का दूसरा सबसे यादगार लमा रहा नहां भारतिये परुश हौकी टीम का उलोंपिक में 41 साल बाद मैलल का सूखा खتم कर कास से पदक जीता बावबतिये जावाजों ने वापसी की और 5-4 से मकाबला जीत कर इतिहास रच दिया और वाकई इस पल ने लाखो कोरोडों हिंदुस्तानियों को खुशी दी है दूसो कोरोना के चलते जहां IPL 2021 को दो हिस्तों में बाट कर आयोचित करना पड़ा वही कोरोना का जरा सा भी असर IPL की लोग प्रियता पर नहीं पड़ा और तीसरा सबसे यादगार लंभा IPL 2021 की विरिंग टीम चेननी सुपर किंग्स की जीत का रहा जीहर दोसो MS थोनी की कप्तानी वाली चेननी सुपर किंग्स ने IPL की 14 में सीजन का खताब जीत लिया दुबई में खेले गए फाइनल मुकाबले में CSK ने कोलकाता नाइडाइडर्स को 27 रनों से माद दी और चेननी का ये चौथा IPL खताब रहा इस लमहे ने भी IPL और लाखों करोनों क्रिकेट प्रेमियों के दिलों को खुशी से भर दिया साल 2021 की टोक्यो पैरा उलम्पिक में भारतिय पैरा एथलीट्स ने जो देश को मेडल जीत कर खुशी दी उसे भुलाए नहीं भुलाया जा सकता जी हां दोसो टोक्यो पेरा अलम्पिक में भारतिय पेरा अथलीट्स ने शांदार प्रदशन किया, भारत ने 5 स्वर्ण, 8 रजट और 6 का से पदक जीत कर 24 मा स्थान हासिल किया इससे पहले भारत का सवस्रेश्ट प्रदशन 2016 के रियो अलम्पिक में रहा था, जहां उसने दो स्वर्ण समेथ 4 पदक जीते थे टोक्यू पेरा अलम्पिक में भारतिय पेरा अथलीट्स ने एतिहासिक प्रदशन कर सभी को हैरानी में भी डाला और देश को खुशी भी दी दोसो भारत की खेलों में जीत के शानदार लम्हों की बात हो और वहां भारत की क्रिकेट टीम कर जिकर ही ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता तो दोस्तो साल 2021 का पाचवा सबसे यादगार जीत का लम्हा रहा भारत का उस्टेलिया में जाकर उसी की सर्जमी पर उसे हराना जी हाँ दोसो साल के शुरुवात में भारते के टीम ने उस्टेलिया में जा कर उसी की धर्ती पर उसे पटकनी दी भारत और उस्टेलिया के बीच प्रिस्बिन में खेले गए चौते और आखरी टेस्ट मैच में टीम इंडिया ने तीन विकेट से जीत दर्ज कर सिरीज को दो एक से अपने नाम कर लिया आखरी दिन टीम इंडिया ने 325 रंड चेस कर रिकार्ड बना दिया 32 साल बाद भारत ने गाबा के मैदान पर उस्टेलिया को माद दी तो दोस्तों ये थे साल 2021 में भारत की खेलों में जीत के पांच शांदार लम्हें जिन्हें हमेशा याद किया जाएगा तो दोस्तों आज का हमारा सेग्मेंट आपको कैसा लगा हमें कॉमेंट सेक्शन में जरू बताइएगा इसके अलाबा अगर आपने हमारी चैनल TNP Sports को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरू कर ले हमारी वीडियो को भी लाइक शेर और कॉमेंट करना ना भूले